Guys welcome back in this video. दूसरा चरण, बिहार में एक लाख बाईस हजार शिक्षकों की होगी बहाली। बीपीएससी की शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम 25 तक। जी हां दोस्तों, एक BIG UPDATE के साथ मैं उपस्थित हूं। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देंगे, ऑल पर क्लिक कर देंगे ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। दूसरा चरण, बिहार में एक लाख बाईस हजार शिक्षकों की होगी बहाली। बीपीएससी की शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम 25 तक। 80 अलग अलग रिजल्ट जारी होंगे इस बार और इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पदों पर सबसे पहले छठी से आठवीं की कक्षा के लिए रिजल्ट जारी होगा। जी हाँ दोस्तों, दूसरे चरण की एक लाख बाईस हजार दो सौ छियासी शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट इसी सप्ताह जारी होगा। बीपीएससी की तैयारी 25 दिसंबर तक रिजल्ट जारी करने की है। पहली से बारहवीं कक्षा तक के लिए अलग अलग कोटि के शिक्षकों के रिजल्ट जारी होने में तीन से चार तीन दिन लगने का अनुमान है। जी हाँ दोस्तों, दूसरे चरण की एक लाख बाईस हजार दो सौ छियासी शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट इसी सप्ताह आने वाला है। बीपीएससी की तैयारी 25 दिसंबर तक रिजल्ट जारी करने की है। पहली से बारहवीं तक कक्षा के लिए अलग अलग कोटि के शिक्षकों के रिजल्ट जारी होने में तीन से चार दिन लगने का अनुमान है। मुताबिक आयोग लगभग 80 तरह का रिजल्ट जारी करेगा। जी हाँ दोस्तों, विभाग जो है लगभग, आयोग जो है लगभग 80 तरह का रिजल्ट को जारी करेगा। कक्षा 6 से 8, कक्षा 9 से 10 और कक्षा 11-12 के लिए अलग अलग विषयों के लिए अलग अलग रिजल्ट जारी होंगे। वहीं शिक्षा विभाग ने 25 दिसंबर से ही शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की तैयारी की है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सभी जिलों के शिक्षा पदाधिकारियों को काउंसलिंग की तैयारी पूरी करने का निर्देश दे दिया है। जानकारी के मुताबिक आयोग लगभग 80 तरह का रिजल्ट जो है जारी करेगा। कक्षा सिक्स टू एट के लिए, कक्षा 9 से 10 के लिए और कक्षा 11-12 के लिए अलग अलग विषयों के लिए अलग अलग रिजल्ट जारी होंगे। वहीं शिक्षा विभाग ने 25 दिसंबर से ही शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की तैयारी कर ली है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सभी जिलों के शिक्षा पदाधिकारियों को काउंसिल की तैयारी करने का निर्देश दे दिया है। गौर हो कि बीपीएससी ने 4 नवंबर को दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा की वैकेंसी जारी कर 25 नवंबर तक आवेदन मांगा था। 7 से 15 दिसंबर तक परीक्षा ली गई थी। जी हाँ दोस्तों, 4 नवंबर को दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा की वैकेंसी जारी की गई और 25 नवंबर तक आवेदन मांगा था और 7 से 15 दिसंबर तक परीक्षा ली गई थी। सब सबसे पहले छठी से आठवीं कक्षा तक की शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होगा। इसके बाद ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा 9 व 10 के शिक्षकों का रिजल्ट जारी होगा। सबसे अंत में कक्षा पहली से पांचवीं तक यानी प्रारंभिक शिक्षकों का रिजल्ट जारी होगा। शिक्षक भर्ती परीक्षा में 7 लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए। 8 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड किया था। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले जो है कक्षा जो है छठी से आठवीं तक का रिजल्ट निकाला जाएगा, उसके बाद ग्यारहवीं और बारहवीं और उसके बाद नाइन टेंथ के शिक्षकों का रिजल्ट जारी होगा। सबसे अंत में जो है वन टू फाइव तक यानी प्रारंभिक शिक्षकों का रिजल्ट जारी किया जा सकेगा। शिक्षक भर्ती परीक्षा में सात लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए हैं। आठ लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड किया था। बीपीएससी ने पहले चरण में एक लाख सत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के पहले ही काउंसलिंग शुरू कर दी थी। कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं और कक्षा नौवीं और दसवीं की शिक्षक परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों की काउंसलिंग रिजल्ट जारी होने के पहले जिलों में हुई थी। जी हाँ दोस्तों, बीपीएससी ने पहले चरण में एक लाख सत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के पहले ही काउंसलिंग शुरू कर दी थी। कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं और कक्षा नौवीं और दसवीं की शिक्षक परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों की काउंसलिंग रिजल्ट जारी होने के पहले जिलों में हुई थी। पिछली बार बीपीएससी ने सीधे जिलों को पत्र भेजकर परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराने के लिए कहा था। इस बार बीपीएससी ने शिक्षा विभाग को ही काउंसलिंग के लिए कहा है। पिछली बार बीपीएससी ने सीधे जिलों को पत्र भेजकर परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराने के लिए कहा था। इस बार बीपीएससी ने शिक्षा विभाग को ही काउंसलिंग के लिए कहा है। पिछली बार अभ्यर्थियों की काउंसलिंग मामले पर शिक्षा विभाग और बीपीएससी के बीच विवाद चर्चा में रहा था। तो गांधी मैदान में सामूहिक नियुक्ति पत्र देने की तैयारी है। जी हाँ दोस्तों, पहले चरण में एक लाख बीस हजार चयनित शिक्षकों के बीच जिस तरह दो नवंबर को सामूहिक नियुक्ति पत्र वितरण किया गया था, उसी तरह दूसरे चरण में भी चयनित अभ्यर्थियों को जनवरी में सामूहिक नियुक्ति पत्र देने की तैयारी विभाग कर रहा है। लोकसभा चुनाव 2024 की अधिसूचना जारी होने और चुनाव आचार संहिता लागू होने के पहले सरकार नियुक्ति पत्र दे देगी। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 कहा जाए कि होने ही वाला है कि अधिसूचना जारी होने और लोकसभा आचार संहिता लागू होने के पहले सरकार की यह मंशा है कि नियुक्ति पत्र दे दिया जाए। बीपीएससी ने 25 नवंबर तक अभ्यर्थियों से आवेदन लिया। अब आवेदन लेने के मात्र 12 दिन बाद ही 7 दिसंबर से परीक्षा आयोजन भी शुरू कर दी। 15 दिसंबर तक परीक्षा ली गई। जिन दो केंद्रों की परीक्षा रद्द हुई थी उसकी भी परीक्षा 18 दिसंबर को लिए ली गई। परीक्षा समाप्त होने के एक पखवाड़ा के अंदर ही सभी कक्ष कक्षाओं के शिक्षकों पद के लिए रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सभी कहा जाए कि शिक्षक पद के लिए रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और सामूहिक रूप से गांधी मैदान में इन्हें नियुक्ति पत्र देने की तैयारी जोरों से चल रही है। इस बार बीपीएससी नहीं, शिक्षा विभाग कराएगा अभ्यर्थियों की काउंसलिंग। जी हाँ दोस्तों, इस बार बीपीएससी नहीं, शिक्षा विभाग कराएगा अभ्यर्थियों की काउंसलिंग। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों की काउंसलिंग की तैयारी करने का दिया है निर्देश। इतने पद भरे जाएंगे। पद की अगर बात की जाए तो वन टू फाइव का एक से पाँच के लिए नौ हज़ार चार सौ इकतीस, छः से आठ के लिए जो है इकतीस हज़ार नौ सौ बिरासी, नौवीं और दसवीं की बात की जाए तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ उनसठ, ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए बावन हज़ार सात सौ सत्ताईस जो है पदों को भरा जाना है।
अस्सी अलग अलग रिजल्ट जारी होंगे इस बार और इकतीस हजार नौ सौ बेरासी पदों पर सबसे पहले छठी से आठवीं कक्षा के लिए रिजल्ट जारी होगा। काउंसलिंग में होगा बायोमेट्रिक मिलान। जी हाँ, तो जिलों में काउंसलिंग के दौरान अभ्यर्थियों को आवश्यक शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के साथ प्रशिक्षण संबंधी प्रमाण पत्र, बीएड, डीएलएड आदि सहित टेट, सी टेट और एस टेट उत्तीर्णता प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य होगा। आधार, आवास प्रमाण पत्र, आरक्षित और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों के लिए इससे संबंधित प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य होगा। शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जिलावार रहेगा। जी हाँ दोस्तों, शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जिलावार रहेगा और इस बार काउंसलिंग में होगा बायोमेट्रिक मिलान। जिलों में काउंसलिंग के दौरान अभ्यर्थियों को आवश्यक शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के साथ प्रशिक्षण संबंधी प्रमाण पत्र, बीएड, डीएलएड आदि सहित टेट, सीएट और सी टेट और एस टेट उत्तीर्णता प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य होगा। आधार कार्ड, आवास प्रमाण पत्र, आरक्षित और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों के लिए इससे संबंधित प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य होगा। शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जिलावार रहेगा। सफल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग में सभी आवश्यक प्रमाण पत्रों के साथ ही आधार बायोमेट्रिक मिलान कराने के बाद ही स्कूलों में ज्वाइनिंग होगी। जी हाँ दोस्तों, सफल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग में सभी मिलान कराने के बाद ही स्कूलों में ज्वाइनिंग होगी। तो दूसरा चरण बिहार में एक लाख बाईस हजार शिक्षकों की होने वाली है बहाली और बीपीएससी की शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम 25 तक आने की संभावना है और काउंसलिंग में होगा बायोमेट्रिक मिलान और गांधी मैदान में ही सामूहिक नियुक्ति पत्र देने की तैयारी की जा रही है विभाग के द्वारा। तो यह था महत्वपूर्ण अपडेट इस वीडियो में। ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना है, ऑल पर क्लिक कर देना है ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।